Hello friends, welcome once again to GarnishWithRenu. आज हम बनाएँगे सोयाबीन की मसालेदार मुगलाई स्टाइल सब्जी। जब भी मेरे घर में कोई सब्जी नहीं होती मैं यही बनाती हूँ। सोया में वेजिटेरियन प्रोटीन बहुत पाया जाता है, जिसकी वजह से ये बहुत हेल्दी है। इस सब्जी को आप रोटी, नान, पराठा या चावल के साथ परोसे बहुत टेस्टी लगती है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम सोया चंक्स को बॉईल करेंगे। चार पाँच कप पानी गर्म कर लेंगे। वन टीस्पून नमक डालकर इसमें सोया चंक्स मिला देंगे। यहाँ मैंने दो कप सोया चंक्स लिए हैं। जैसे ही पानी में उबाल आ जाएगा, गैस ऑफ कर देंगे और इसे 10 मिनट के लिए कवर करके रखेंगे। जब तक सोया चंक्स फूल रहे हैं, हम ग्रेवी की तैयारी करते हैं। एक पैन में चार बड़े चम्मच तेल गरम करेंगे और दो मीडियम साइज प्याज लंबे और पतले काटकर मिला देंगे और पूरी तरह ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। ये देखिए, प्याज अच्छे से ब्राउन होने लगा है। गैस ऑफ करके प्याज को एक मिक्सी जार में निकाल लेंगे। दस मिनट हो गए हैं और सोया चंक्स भी अच्छे से फूल गए हैं। अब इन्हें अच्छे से दबाते हुए इनका सारा पानी निकाल देंगे। हमने इन्हें बॉईल करते वक्त नमक मिलाया था, जिससे ये बिल्कुल भी फीके नहीं है। अब सोया चंक्स को मैरिनेट करेंगे। तीन से चार बड़े चम्मच दही डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे, जिससे कि सोया दही को अंदर तक एब्जॉर्ब कर ले। ध्यान रहे दही खट्टा ना हो। जब तक सोया मैरिनेट हो रहे हैं, हम ग्रेवी बनाते हैं। भुने हुए प्याज में चार कटे टमाटर, एक टुकड़ा अदरक और छह से सात लहसुन की कलियाँ डालकर इसका पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए, ग्रेवी के लिए पेस्ट रेडी है। अब उसी गरम तेल में एक चम्मच जीरा क्रैकल करेंगे। तैयार पेस्ट भी डाल देंगे। पेस्ट डालते ही साथ ही साथ आधा चम्मच हल्दी पाउडर, अकॉर्डिंग टू टेस्ट लाल मिर्च पाउडर और वन टीस्पून धनिया पाउडर डालकर साइड से ऑयल सेपरेट होने तक मसाला भून लेंगे। मसाला अब अच्छे से भून चुका है। इसमें marinated soya salt, soya chunks मिला देंगे। अकॉर्डिंग टू टेस्ट सॉल्ट भी डाल देंगे। वन टीस्पून गरम मसाला डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे और पाँच मिनट धीमी आंच पर ढककर पकाएँगे। दही का कच्चापन निकल जाना चाहिए। ये देखिए, सोया चंक्स की मसालेदार करी बनकर बिल्कुल तैयार है। बहुत ही अच्छी इसकी खुशबू आ रही है और कलर भी बहुत बढ़िया आया है। तो दोस्तों, आप भी ये रेसिपी ट्राई करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दें और ऐसी ही इंटरेस्टिंग रेसिपीज के लिए मेरे चैनल को बेल बटन के साथ सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.